गाइज इस कार को मैंने सेकेंड हैंड खरीदा था मारुति True Value से और खरीदने के टाइम मेरे से कुछ गलती हो गया था, जिसकी वजह से आफ्टर टाइम मुझे पे करना पड़ा। मतलब एक टाइम पे ऐसा भी हुआ था True Value की कुछ बैड रीजन और सर्विस की वजह से मुझे डिसीजन लेना पड़ा, इस कार को मुझे रिटर्न करना चाहिए True Value को। ये मॉडल है 2020 का और मैं इसको लिया था करीब डेढ़ साल पहले। सो इस कार को लेने के बाद क्या क्या प्रॉब्लम मुझे फेस करना पड़ा और उसके साथ True Value का क्या सर्विस मिला, आपको True Value से कार लेना चाहिए कि नहीं, मेरा इस कार लेने के बाद True Value से कैसा एक्सपीरियंस रहा और ये कार कैसा है, मतलब तब क्या था और अब क्या है, ये सारे चीज मैं इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा आपके साथ। और उसके साथ ये भी बताऊंगा एक Second hand car लेने के टाइम आपको क्या क्या चीज ज्यादा फोकस करना चाहिए। गाइस पहला बात तो ये है, ये मेरा कोई पर्सनल कार नहीं है, ये मेरा घर वालों का है। पहले True Value की साइट से मैंने इस कार को चूज किया था, उसके बाद शोरूम के अंदर इस कार को मैंने देखने गया था। सो कार को पहले जब मैंने देखा था, मुझे दूर से देख के पता चला था ये एक रिपेंटेड कार है और ये मुझे पता चला कार पेंट की पॉलिश को देख के, जो इस पेंट के अंदर बिल्कुल भी नहीं था। सो मैंने इस रिपेंट को देख के सोचा था शायद इसके साथ कोई एक्सीडेंट हुआ होगा, तो इसीलिए कार का जो जो चीज़ देखना था, fender side, front, back, door side, ये सारे चीज़ मैंने देखा और मुझे पता चला इसके साथ कोई मेजर एक्सीडेंट नहीं हुआ है। उसके बाद मैंने True Value की लोगों को पूछा इस रिपेंट का रीज़न क्या है, तो उन्होंने बोला ये एक मेट्रो सिटी का कार है, जो मुझे भी पता था। सो इसकी वजह से कार के चारों तरफ बहुत सारे स्क्रैचेस था, सो इसीलिए इसको रिपेंट करना पड़ा। इसके बाद मैंने कार की हर चीज़ को चेक किया, इस रिपेंट के अलावा ऐसा कुछ खास डाउट नहीं लगा इस कार के अंदर। फाइनली कार को जब मैंने टेस्ट ड्राइव दे रहा था तो कार को टेक ऑफ करने के टाइम मुझे क्लच की थोड़ा बहुत प्रॉब्लम लगा, मतलब क्लच थोड़ा हार्ड था। उसके बाद मैंने उनको पूछा क्लच मुझे थोड़ा हार्ड लग रहा है, तो उन्होंने बोला कार का जो पहले ओनर था उन्होंने शायद इसका क्लच प्लेट को चेंज किया या कुछ काम करा है, कुछ भी है तो इन्होंने किया होगा। मतलब उस टाइम पे इस क्लच प्लेट को मैंने बहुत हल्के में ले लिया था, जो कार डिलीवरी की दो तीन महीने के बाद मुझे बहुत भारी पड़ने वाला था। बेसिकली एक Second hand car खरीदने के टाइम मेरा ज़्यादातर फोकस रहता है कार की किलोमीटर के ऊपर, क्योंकि इसके अंदर डीलरशिप ने सारे चीज़ छुपा देते हैं। मतलब उन्होंने ऐसा करते हैं, मान लो एक कार एक लाख किलोमीटर चल चुके हैं और उसको घटा के उन्होंने पचास हज़ार या चालीस हज़ार कर देते हैं और ऊपर से कार को अंदर और बाहर से थोड़ा क्लीन करके चमका के आपको ऐसा समझा देते हैं कार बहुत ही अच्छे कंडीशन में है और आप उसको बहुत ईजिली मान भी लेते हो। और अगर आपके अंदर कोई कार मैकेनिक वाले या कार एक्सपर्ट है तो उसको कार की अंदर कुछ कुछ जगह देखकर बहुत ईजिली पता चल जाता है ये कार काफ़ी ज़्यादा रन हो चुका है। और इसीलिए मैंने True Value के पास आया था, क्योंकि मैंने सुना था True Value ने ऐसा करता नहीं है और उन्होंने ऐसा किया भी नहीं, क्योंकि उस टाइम पे मेरे कार के किलोमीटर था करीब चालीस हज़ार के आसपास और कार को पूरा देख के कुछ ऐसा ही लग रहा था, क्योंकि कार अंदर और बाहर से काफ़ी टिप टॉप कंडीशन में ही था। इसके अलावा कार का मुझे ऐसा कुछ खास प्रॉब्लम नहीं लगा था, सब कुछ ठीक ठाक ही था। और इस कार का जो रिपेंट का इशू था तो उन्होंने बोला डिलीवरी से पहले इसको हम पॉलिश करा देंगे, सब कुछ ठीक करा देंगे। तो फाइनली सारे डिस्कशन के बाद हमारा डील फिक्स्ड हुआ चार लाख पचास हज़ार। तो ये मुझे आफ्टर टाइम ऐसा लगा था ये प्राइस थोड़ा ओवर प्राइस था उस दिन के लिए, क्योंकि आने वाले दिनों में ये कार का बहुत सारे प्रॉब्लम निकल के आया और इसके अलावा True Value का बहुत सर्विस रिलेटेड वगैरह वगैरह बहुत सारे प्रॉब्लम था।
जिसकी वजह से मुझे आज भी लगता है ये थोड़ा उस दिन के लिए चार लाख या चार लाख दस हज़ार से ये कार मिल जाता तो ये कार एकदम वैल्यू फॉर मनी हो जाता। सो डील फिक्स्ड होने के बाद हमने एडवांस कर दिया और उसके बाद एक हफ्ते के टाइम भी ले लिया क्योंकि पेपर वगैरह सब चीज़ रेडी करने के लिए। फिर एक हफ्ते बाद जब हमने उस कार को डिलीवरी लेने गया था तो हमने जाकर देखा कार का पॉलिश कुछ नहीं हुआ, मतलब पहले जैसा वैसा ही था। तो हमने उनको पूछा कार का पॉलिश क्यों नहीं हुआ, तो उन्होंने बोला जितना करना था उतना कर दिया। इसके बाद बहुत सारे बातें भी हुआ, पर हमने इस कार की पेंट और पॉलिश इशू को स्किप कर दिया क्योंकि इसके पीछे काफी रीजन था। एक तो वो डिलीवरी का दिन था, ऊपर से हमको शोरूम पहुंचते पहुंचते करीब शाम हो गया था और ऊपर से रात के अंदर घर भी लौटना था और शोरूम से हमारी घर का डिस्टेंस 130 किलोमीटर था और इसीलिए मैंने सोच लिया था इसको हम बाद में पॉलिश करा लेंगे। पर मुझे क्या पता था इस पेंट के अंदर भी और एक प्रॉब्लम निकल के आएगा। सो कार डिलीवरी की एक से दो महीने के अंदर कार का क्लच बहुत ही हार्ड होते जा रहा था, मतलब तीन महीने के अंदर कार का क्लच पूरा हार्ड हो गया था। कार भी काफी कम चला हुआ था, मतलब हजार किलोमीटर के आसपास। उसके बाद हमने इसको मारुति की शोरूम पे ले गया था जो हमारे नजदीक में है, तो उन्होंने बोला ये क्लच पूरा डेड हो चुका है, कभी भी ब्रेक डाउन हो सकता है। वो पूरा क्लच प्लेट कुछ दिन बाद बदलना भी पड़ा था। इसके अलावा हमने कार को फिर से शोरूम के अंदर पॉलिश भी किया था, पर उन्होंने बोला ये पॉलिश आप जैसे चाह रहे हो उतना नहीं मिलेगा क्योंकि True Value ने इस कार को बाहर से पेंट किया था और इसीलिए कार की पेंट क्वालिटी बहुत ही खराब था। उन्होंने बोला कार को ठीक से चमकाने के लिए आपको फिर से रीपेंट करना पड़ेगा एकदम पूरा कार। True Value से कार लेने के बाद सबसे जो बड़ा प्रॉब्लम था वो है कार की आरसी, जो कई दिनों के बाद भी हमको नहीं मिल रहा था। मतलब पाँच से छः महीने हो गया था पर हमको आरसी नहीं मिल रहा था। और कार डिलीवरी के टाइम उन्होंने बोला था बीस दिन के अंदर हमको आरसी दे देंगे, पर बीस दिन तो क्या पाँच महीने के बाद भी हमको आरसी नहीं मिल रहा था। और ऊपर से True Value का रिस्पॉन्स भी खास करके कुछ अच्छा नहीं था और इसीलिए मैंने डिसाइड किया इस कार को हम True Value को रिटर्न कर देंगे। और ये हमने उनको बोला था इस कार को हमने रिटर्न कर देंगे, उसके बदले हमको पैसे नहीं चाहिए, दूसरा कार ले लेंगे। फाइनली कुछ दिन के बाद ही हमको आरसी मिल गया था। इसके बाद भी और एक प्रॉब्लम हुआ था, कार की बैटरी कुछ दिनों के बाद ही डेड हो गया था। मतलब आप समझ रहे हो कार के अंदर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम। पर ये कोई बड़ी बात नहीं है, पर इसमें बड़ी बात ये है कार की बैटरी कार की मैन्युफैक्चरिंग डेट से पहले काफ़ी पुराना था, ये हमको बैटरी वाले ने बोला था। मतलब ज़्यादातर कार की बैटरी कार की मैन्युफैक्चरिंग डेट के आसपास ही होते हैं और इसकी बैटरी काफ़ी पुराना था, मतलब बीच में किसी ने चेंज किया होगा शायद। इसके अलावा भी बहुत सारे छोटे मोटे खर्चे हुआ कार के ऊपर जो काफी अनएक्सपेक्टेड था। और इसके अलावा कार डिलीवरी के टाइम True Value ने बोला था मारुति के किसी भी शोरूम से हमको तीन फ्री सर्विस मिल जाएगा, और उनके अंदर एक ही फ्री सर्विस मिला, वो भी जबरदस्ती। और इस कार का जो पेंट का इशू था, मतलब वो बहुत ही खराब था, मतलब कार की एक एक जगह के अंदर आपको ब्रास से पेंट किया होगा ऐसा नजर आएगा। और ऊपर से ये कार को उन्होंने बाहर से पेंट किया था, मतलब ये मुझे समझ नहीं आ रहा है, ये मारुति का खुद का कंपनी है और इसके सर्विस भी होते हैं, पेंट बूथ भी होते हैं। उसके अलावा इसको बाहर से पेंट क्यों किया इन्होंने, ये मुझे आज तक समझ नहीं आ रहा है। तो अगर कार की कंडीशन की बात करें, कार बहुत ही अच्छी कंडीशन में तब भी था और अभी भी है, एकदम कहीं से कोई आवाज़ वगैरह कुछ नहीं है, एकदम टिप टॉप कंडीशन में ही है। सो True Value का यही चीज़ मुझे सबसे ख़राब लगा, इतना अच्छा खासा कंपनी जो जुगाड़ के इतना ज़्यादा जुगाड़ के साथ कार को सेल किया। सो अगर आप एक True Value से कार खरीद रहे हो तो सोच समझ के और देख के कार को खरीदिए। और अगर आप एक Second hand car खरीदने जा रहे हो तो मेरा पहला एडवाइस यही रहेगा, अब ज़रूर एक कार एक्सपर्ट और मैकेनिक को साथ में लेके जाए जो आपकी काम को बहुत आसान कर देगा। और एक Second hand car खरीदने के टाइम वो क्या क्या चीज़ ज़्यादा ध्यान में रखना चाहिए, सो इसके ऊपर हम एक वीडियो बनाएंगे इस चैनल के अंदर। सो वीडियो कैसा लगा हमको कमेंट करें, अगर अच्छा लगा तो लाइक करें और Lower Sedan को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.